दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे ECS T10 टूर्नामेंट के एक और मुकाबले के बारे में जो खेला जाएगा ACCB vs BUG के बीच में। अगर दोनों टीमों को कंपेयर किया जाए तो जो ACCB की टीम है दोस्तों, वो BUG के अकॉर्डिंग काफ़ी ज़्यादा मजबूत और संतुलित टीम है। तो आप अपने ग्रैंड लीग कॉम्बिनेशन के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा जो प्लेयर्स हैं वो ACCB के ट्राई करके चल सकते हैं। अगर पिच के बारे में बात करें दोस्तों, पूरी तरह से एक बैलेंस्ड विकेट है। जो बल्लेबाज अपनी पोटेंशियल के हिसाब से बल्लेबाजी कर रहे हैं वो यहाँ पर काफ़ी बड़े रन बना रहे हैं और जो गेंदबाज सही लाइन और लेंथ पे बॉलिंग करेंगे उनको भी ठीक ठाक सपोर्ट यहाँ पर देखने को मिल सकता है। तो सबसे पहले बात करते हैं ACCB के बारे में। अब तक दोस्तों दो मुकाबले इस टूर्नामेंट में खेले हैं, दोनों दोस्तों एक तरफा विन किए हैं। पहला चौवालीस रन से तो दूसरा मुकाबला नौ विकेट से ये विन करके आए हैं। टीम की ओर से दोस्तों गोहर मनन और यहाँ से एक कार्तिकेयन आपको ओपन करते नजर आ जाएंगे। गोहर मनन है दोस्तों पिछले एडिशन के अंदर टॉप रन स्कोरर रहे थे, ECS के अंदर सबसे फास्टेस्ट सेंचुरी भी इनके नाम थी पिछले सीजन के अंदर। और इसके अलावा दोस्तों इंटरनेशनल में भी ये एक सेंचुरी लगा चुके हैं और एक ऐसे बल्लेबाज हैं जब तक क्रीज पे रहते हैं दोस्तों हमेशा पावर हिटिंग करते हैं। आप देखोगे पिछले टूर्नामेंट में चार मैच में दो सौ इक्यावन रन बनाए थे और दो सौ अस्सी के आसपास का इनका स्ट्राइक रेट था। तो बैटिंग के दम पर दोस्तों बिल्कुल एक बेस्ट पिक रहने वाली है, जिनको आप चाहें तो अपनी टीम का कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हैं। इनके बाद एक कार्तिकेयन है, पहले मैच में बैटिंग नहीं आई थी, लास्ट मैच में ये ग्यारह रन पे नाबाद रहे। पिछले टूर्नामेंट के अंदर चार मैच में इक्यावन रन इन्होंने बनाए थे, चौदह में बारह, सात में छः और इक्कीस में तैंतीस इनका रिसेंट रहा था। इनके बाद अब्दुल आसिफ, ये भी दोस्तों एक ज़बरदस्त पावर हिटर बल्लेबाज हैं, लगभग नंबर तीन या नंबर चार पे बल्लेबाजी करते हैं। पहले मैच में तो दोस्तों काफ़ी लेट इनको रखा गया था तो बैटिंग नहीं आई, लेकिन लास्ट मैच में वन डाउन आए थे और दोस्तों काफ़ी बड़ी पावर हिटिंग बल्लेबाजी की थी। लगभग दोस्तों बीस बाईस गेंदों में इन्होंने ये पचहत्तर रन नाबाद बनाए थे और बैटिंग के अलावा दो ओवर कंप्लीट बॉलिंग करवाते हैं। पहले मैच में दो ओवर तेईस रन दो विकेट और दूसरे मैच में दो ओवर दस रन दो विकेट। तो दोस्तों बैट और बॉल दोनों में बिल्कुल एक बेस्ट पिक रहने वाली है, इनको भी आप चाहें तो अपनी टीम का कैप्टन वाइस कैप्टन बना के चल सकते हैं। इनके बाद इशफाक डोकिए हैं जो कि दोस्तों पहले मैच में ओपन करने आए थे, चालीस रन के ऊपर ये नाबाद रहे थे। बैटिंग के अलावा दोस्तों बैटिंग के अलावा एक से दो ओवर बॉलिंग भी करवाते हैं। पहले मैच में दो ओवर डाले, दस रन विकेट नहीं मिला। दूसरे मैच में एक ओवर में सत्ताईस रन खर्च करके एक विकेट निकाला। तो दोस्तों इस्फान है वो बैट और बॉल दोनों में बिल्कुल एक ठीक ठाक पिक रहेगी। चाहे तो अपनी रिस्की ग्रैंड लीग के अंदर इनको भी आप कैप्टन वाइस कैप्टन बना के चल सकते हैं, क्योंकि टीम इनको कभी भी टॉप ऑर्डर में बैटिंग करने के लिए ला सकती है और दो ओवर कभी भी इनसे कंप्लीट बॉलिंग भी करवा सकती है। ओवरऑल देखोगे दोस्तों तो इन्होंने छब्बीस ओवर में ग्यारह विकेट भी निकाले हुए हैं। आसान अब्बास है, विकेट कीपर बल्लेबाज हैं दोस्तों, बैटिंग थोड़ी सी लेट रहती है तो अभी तक मौका दोनों मैच में नहीं मिला। इससे पहले टी टेन मैच में इन्होंने चार मैच में चौवन रन बनाए थे। इनके बाद समीउल्ला दोस्तों, बैटिंग ऑर्डर वैसे तो दोस्तों इनका लगभग नंबर चार या नंबर पाँच पर होना चाहिए, लेकिन अभी तक इनको बैटिंग मिली नहीं है। लेकिन बैटिंग के अलावा दोस्तों दो ओवर कंप्लीट बॉलिंग करवाते हैं। ज़्यादातर दोस्तों ये पावर प्ले में बॉलिंग लेकर आते हैं, मीडियम पेसर गेंदबाज हैं और नेशनल टीम को भी रिप्रेजेंट कर चुके हैं। इंटरनेशनल में अभी दो हज़ार इक्कीस में इन्होंने एक मुकाबला खेला था, उसमें दस रन बैट के साथ और दो विकेट बॉलिंग में निकाले थे। और यहाँ पर भी दोस्तों इनको दोनों मैच में मार जरूर पड़ी है, लेकिन दोनों मैच में दो विकेट ये निकाल चुके हैं। तो हाई रिस्क की ग्रैंड लीग में आप इनको भी अपनी टीम का वाइस कैप्टन तो बना ही सकते हैं। हरप्रीत सिंह को अभी तक परफॉर्म करने का मौका नहीं मिला है, रिकॉर्ड भी कोई खास इनका ओवरऑल है नहीं। सुखविंदर सिंह टीम की कैप्टनसी करने वाले हैं और अच्छे गेंदबाज हैं दोस्तों। अभी तक दो ओवर कंप्लीट तो नहीं डाले हैं दोनों ही मैचेस में, लेकिन एक एक ओवर बॉलिंग किया है दोनों मैचेस के अंदर दोस्तों। अब तक ये दो विकेट निकाल चुके हैं। तो अगर सेकंड इनिंग में बॉलिंग करें तो सुखविंदर सिंह दोस्तों कभी भी आपको बड़े विकेट दो से तीन विकेट भी निकाल के दे सकते हैं। इनके बाद सईद उल्लाह है, पहले मैच में दो ओवर में छब्बीस रन खर्च किए, कोई विकेट नहीं मिला। दूसरे मैच में दो ओवर में बीस रन खर्च करके एक विकेट निकाला। तो कुल मिलाकर दोस्तों दो ओवर कंप्लीट डाल रहे हैं, उसके अकॉर्डिंग एक ठीक ठाक पिक है, अदरवाइज इतना अच्छा इनका रिकॉर्ड नहीं है। इनके बाद डी गुलाना है दोस्तों, इनका कोई रिकॉर्ड अवेलेबल नहीं है और अभी तक इनको यहाँ पर परफॉर्म करने का मौका मिला नहीं। रहीम गुल है, दोनों मैचेस में एक एक ओवर डाला है। पहले मैच में तो एक ओवर में बीस रन कोई विकेट नहीं मिला, लेकिन दूसरे मैच में कमबैक किया, जीरो पॉइंट पाँच ओवर बॉलिंग की, पाँच रन खर्च किए और एक विकेट निकालने में कामयाब रहे। ओवरऑल चौदह मैचेस के अंदर पाँच विकेट इनके नाम है। मैचेस के प्लेयर को लेकर दोस्तों अगर कोई भी चेंज होगा तो उसकी इन्फॉर्मेशन आपको हमेशा की तरह टेलीग्राम में मिल जाएगी और टेलीग्राम का लिंक आपको वीडियो के नीचे मिल जाएगा। अब बात कर लेते हैं दोस्तों यहाँ से बीयूजी के बारे में। उससे पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो भाई की मेहनत के लिए और मोटिवेशन के लिए दोस्तों एक लाइक ज़रूर कर दें और चैनल पर पहली बार विजिट करें तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। बीयूजी की टीम में दोस्तों दो मुकाबले खेले हैं, दोनों मुकाबले हारे हैं, एक चौंसठ रन से तो एक सैंतालीस रन से हार कर आए हैं। टीम की ओर से दोस्तों एस प्रभात और मोहम्मद मोइज़ है लगातार ओपन कर रहे हैं। एस प्रभात दोस्तों दोनों मैचेस के अंदर अब तक पाँच का आंकड़ा नहीं छू पाए। ओवरऑल बारह मैच में दो सौ चौंतीस रन है और पार्ट टाइम गेंदबाज है, लेकिन इस टूर्नामेंट में अभी तक टीम ने इनसे बॉलिंग करवाई नहीं और बैटिंग इनकी चली नहीं। मोइज़ मोहम्मद टीम के दोस्तों सबसे पावर हिटर बल्लेबाज हैं और बैटिंग के अलावा दोस्तों दो ओवर कंप्लीट बॉलिंग भी करवाते हैं। बैटिंग में देखोगे पहले मैच में तेरह तो दूसरे मैच में चौवालीस बनाए और बॉलिंग में दोस्तों दोनों मैच में दो दो ओवर कंप्लीट डाले हैं। सिर्फ मार पड़ी अभी तक दोनों मैच में बॉलिंग तो नहीं मिली, लेकिन फिर भी दोस्तों बैट और बॉल दोनों करते हैं तो बिल्कुल एक अच्छी पिक रहेगी। चाहे तो आप इनको भी कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हैं। पी मासिया वन डाउन और टू डाउन बैटिंग करते हैं, एक क्लासिकल बल्लेबाज हैं दोस्तों, थोड़ा सा स्लो बल्लेबाजी करते हैं, लेकिन बैटिंग के अलावा दोस्तों ये दो ओवर कंप्लीट बॉलिंग भी करके देने वाले हैं। एक ओवर पावर प्ले में लेकर आते हैं, एक ओवर टीम कई बार इनसे दोस्तों डैश में भी करवा लेती है। पहले मैच में उनतीस बनाए थे, लास्ट मैच में सात बनाए। बॉलिंग में दो ओवर अट्ठाईस रन जीरो विकेट और लास्ट मैच में दो ओवर में चौबीस रन खर्च करके एक विकेट निकाला। और दोस्तों इन्होंने रिसेंट के अंदर टी ट्वेंटी इंटरनेशनल भी खेला था बुल्गारिया के खिलाफ, वहां पर तीन मैच में दो विकेट निकाले थे। तो दोस्तों इंटरनेशनल लेवल के प्लेयर हैं तो बिल्कुल भी अंडर एस्टिमेट मत कीजिएगा, बैट और बॉल दोनों करते हैं तो आप चाहें तो रिस्क की ग्रैंड लीग में थोड़ा सा आप इनको भी वाइस कैप्टन बनाने का रिस्क उठा सकते हैं।
मनमीत कोहली हैं, नंबर चार और पाँच पे खेल चुके हैं, पहले मैच में बारह, दूसरे मैच में सोलह बनाए। ये भी दो ओवर कंप्लीट बॉलिंग करेंगे, पहले मैच में एक विकेट, दूसरे मैच में भी एक विकेट। कुल मिला के बैट और बॉलर दोनों ठीक ठाक है, तो एक अच्छी पिक इनकी टीम की ओर से रहेगी। इनके बाद इमरान हैदर विकेट कीपर बल्लेबाज हैं दोस्तों, ये भी सीनियर क्रिकेटर में से हैं, Romania को ये भी रिप्रेजेंट कर चुके हैं, अनुभवी प्लेयर हैं। ईसीएस का भी अच्छा अनुभव इनके पास है, पिछले सीजन पाँच मैच में इक्यावन रन बनाए थे, लेकिन यहाँ पर दोस्तों दोनों मैचेस के अंदर बैटिंग फ्लॉप रही है, जो पाँच का आंकड़ा है वो पार नहीं कर पाए। विकेट कीपिंग से जरूर कुछ पॉइंट्स आपको ये दिलवा सकते हैं। विनोद नेपाली वन डाउन खेले पहले मैच में तो चार, दूसरे मैच में नंबर छः पर आके छः रन बनाए। ये भी एक पार्ट टाइम गेंदबाज है, लेकिन अभी तक बॉलिंग इनको मिली नहीं है। कोस्मिन जावियो हैं जो कि टीम की कैप्टनसी कर रहे हैं, लेकिन दोस्तों दोनों ही मैच में आप देखोगे तो कोई भी इनका प्रदर्शन नहीं रहा है। हालांकि दोस्तों ये भी नेशनल टीम के मेंबर रह चुके हैं, एक डिसेंट बैट्समैन है दोस्तों, कभी भी दस बारह रन आपको बना के दे सकते हैं। टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में दोस्तों जो इनका रिसेंट है वो आप यहाँ पे चेक कर लीजिएगा। इनके बाद यहाँ से के सुब्रमण्यन है, दो ओवर कंप्लीट बॉलिंग करेंगे। पहले मैच में दो ओवर में तीस रन, दूसरे मैच में दो ओवर में उनतीस रन, दोनों मैच में सिर्फ मार पड़ी है, विकेट अभी तक नहीं मिला। जामिन मुश्ताक दोस्तों अभी तक कोई खास प्रदर्शन नहीं रहा। अब दोस्तों पी फ्लोरिन का नाम आता है, जो कि दोस्तों Romania के अंदर रिसेंट के अंदर सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज हैं, तो इनको आप बिल्कुल भी हल्के में मत लीजिएगा, कभी भी बड़े विकेट निकाल सकते हैं। अभी इंटरनेशनल दो हज़ार इक्कीस के अंदर इन्होंने पिछले जो पाँच मुकाबले खेले थे वहाँ पर दोस्तों इन्होंने सात विकेट निकाले और यहाँ पर दोनों मैच में चार विकेट निकाल चुके हैं, तो बॉलिंग के दम पर इनकी ओर से सबसे बेस्ट गेंदबाज रहने वाले हैं। मिहाई आची में पहले मैच में बॉलिंग नहीं करवाई, लास्ट मैच में एक ओवर डाला, सोलह रन खर्च करके एक विकेट निकाला। ओवरऑल दोस्तों इन्होंने बारह मैचेस के अंदर चौंतीस ओवर बॉलिंग करते हुए नौ विकेट निकाले हुए हैं। बाकी बेंचेस के प्लेयर में से दोस्तों जो भी कोई खेलेगा उसकी अपडेट आपको टेलीग्राम में मिल जाएगी। टेलीग्राम के दोस्तों दो लिंक मैंने वीडियो के नीचे मेंशन कर दिए हैं, अगर लिंक वर्क ना करें तो आप सीधा टेलीग्राम में जाके सर्च कर सकते हैं। आपको टेलीग्राम में जाकर टाइप करना है डब्ल्यू जी एफ ट्वेंटी फोर और सर्च करके जुड़ जाना है टेलीग्राम के अंदर। अब बात करते हैं दोस्तों हमारी डेमो टीम के बारे में। तो विकेट कीपिंग में मैंने यहाँ से इमरान हैदर को ट्राई किया है। इनके बाद ए कार्तिकेयन, जी मनन, शमीउल्ला को रखा है मैंने बैटिंग में। ऑलराउंडर में आई डोकिए, एम मोहम्मद, पी फ्लोरिन, पी मासिया हैं। इनके बाद गेंदबाजी के अंदर ए आसिफ हैं, एम कोहली और यहाँ से एस सिंह को मैंने ट्राई किया है। कैप्टन वाइस कैप्टन में दोस्तों यहाँ से आप जी मनन और यहाँ से दोस्तों ए आसिफ और इनके अलावा एम मोहम्मद, इन तीनों प्लेयर्स को दोस्तों आप अपनी टीम का कैप्टन वाइस कैप्टन बना के चल सकते हैं। बाकी ग्रैंड लीग के अंदर दोस्तों मैंने आपको बता दिया, समीउल्ला के साथ जा सकते हैं, पी मासिया के साथ जा सकते हैं, इसाक डोकी के साथ आप ट्राई कर सकते हैं। बाकी दोस्तों हमारी टीम में जो भी कोई चेंजेस वगैरह होगा वो हमेशा की तरह टॉस के ऊपर डिपेंड आएगा और टॉस के बाद जो भी अपडेटेड टीम होगी, चाहे स्मॉल लीग की हो या वो ग्रैंड लीग की हो, वो अपडेटेड टीम आपको टेलीग्राम में मिल जाएगी। तो तब तक के लिए दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और चैनल पर पहली बार विजिट किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और हर फाइनल अपडेट के लिए टेलीग्राम बिल्कुल मिस मत करें। टाइप करें डब्ल्यू जी एफ ट्वेंटी फोर और सर्च करके जुड़ जाएं टेलीग्राम के अंदर। Thank you friends, all the best.